उसमें जाता है ऊपर और ये जो नीचे का हिस्सा होता है ये जाता है इसकी मोटर में। ये जो आप मोटर देख रहे हो, यही मोटर इसको घुमाती है और इसके अलावा इसमें कुछ नहीं होता है। माय चैनल जिसका नाम है ऑनेस्ट टू बाय sameer, आज मैं हूँ एक नया वीडियो लेके जिसमें कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब हम Tower fan की बात करते हैं तो इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई जाती हैं कि ये ठंडी हवा देता है बिना पानी के। इसमें एक लोशन डाला जाता है जिसको हम बोलते हैं कि लिक्विड, जिससे कि वो बिना पानी के ठंडी हवा देता है। जितनी गर्मी पड़ेगी उतनी ज़्यादा ठंडी हवा देगा। तो आज इसके बारे में जानेंगे और आज हम इसको खोलेंगे। खोलने के बाद में पता करेंगे कि वाकई में इसमें ऐसा कुछ होता है क्या कि जिससे ये ठंडी हवा बनाता है। तो आज हम इसको खोलेंगे और खोलने के बाद में इसके हर एक पार्ट के बारे में जानेंगे कि वो क्या काम करता है और कैसे काम करता है, और इसकी हकीकत जानेंगे कि ये वाकई में ठंडी हवा देने वाला कूलर है या नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो सभी आप तक पहुंच सकें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स, स्क्रू खोलने के लिए स्क्रू मशीन का यूज़ करेंगे अपन और के लिए। तो चलिए इसको खोलने का प्रोसेस चालू करते हैं। अभी मैं इसको खोल देता हूँ। खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर होता क्या-क्या है। तो फ्रेंड्स, स्क्रू हमने खोल लिए हैं। अब स्क्रू खोलने के बाद में हम इसको खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या-क्या है और क्या चीज़ ठंडा करती है हवा को। तो देखिए, इसमें सिंपली आपको दिखाई दे रहा होगा ये कैबिनेट, जो कि प्लास्टिक का बना हुआ कैबिनेट है, और उसके बाद दिखाई दे रहा होगा ये फ्रंट, जिसमें ये ग्रिल जाली लगी हुई है और ये मोटर है। तो अभी हम देखते हैं कि किसका क्या यूज़ है। और ये ठंडी हवा वाला जो एक वहम आप लोगों के मन में डाला हुआ है कि Tower fan ठंडी हवा देता है, तो उसको मैं दिखाता हूँ। तो देखिए, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो ठंडी हवा देगा। ये रहा ब्लोवर, जो कि आप देख रहे हो, ये ब्लोवर है जो कि ऊपर कसा हुआ है बैरिंग के साथ में, बुश के साथ में। और दूसरी चीज़ ये रही मोटर, और मोटर के अलावा ये कंडेंसर है, और इसके अलावा इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको दिखाई दे कि ये एयर को ठंडी करता हो। ना ही कोई कंप्रेसर है, ना ही पानी डालने की जगह है। तो सिंपल ये प्लास्टिक का एक कवर है, उसमें ये ब्लोवर कस दिया गया है और इसमें ये मोटर लगी हुई है और कंडेंसर है। बाकी इसमें आप देख रहे हैं ये बटन दिए हुए हैं, जो कि ये बटन है ऑन ऑफ स्विच के और ग्रिल के, और ये लेफ़्ट और राइट होती है, और ये स्विंग की मोटर है जो कि इसको लेफ़्ट और राइट घुमाती है। तो यही सारी चीज़ें हैं इसके अंदर में। ये ब्लोवर आपको हवा देता है, इस तरह से ये घूमता है, यही एक हवा देता है यहाँ से एयर खींच के, और ये मोटर इसको घुमाने का काम करती है ब्लोवर को, जैसा कि आप देख रहे हो। ये ब्लोवर हो गया। ये ब्लोवर करीबन आप मान के चलिएगा एक से सवा फीट का ये रहता है ये ब्लोवर। और दूसरी चीज़, इसमें जो मोटर लगी है, मोटर जो है मात्र ये 105 वाट की मोटर लगी है, और ये कंडेंसर लगा है इसमें, और ये स्विंग मोटर भी है इसमें, और ऑन ऑफ स्विच है। ये सारी ही चीज़ें हैं, इसके अलावा कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो पानी को ठंडा करती हो।
तो आपको समझ आ गया होगा ये जो वीडियो बनाया है मैंने, वो इसी के लिए बनाया है कि आप देख सकें कि इसके अंदर होता क्या है, क्योंकि आपको बताया जाता है कि जेल डाला जाता है इसमें तो ठंडी हवा देता है ये। तो ठंडी हवा के लिए ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ ये एक पंखा है। आप देखेंगे कि जो आपके यहाँ घर पे फर्राटा फ़ैन होता है उसमें एक ब्लेड वाला पंखा होता है और इसमें ये ब्लोवर वाला फ़ैन है, तो सिर्फ यही फ़र्क है और अदरवाइज़ कोई फ़र्क नहीं है इसमें। तो I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा कि इसमें क्या-क्या होता है और किस तरह से यह हवा देता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसकी सफाई कैसे करनी है। जैसे आपके यहाँ पर होगा तो बहुत ज़्यादा डस्ट खींचता है ये, आपको पहली चीज़ बता दूँ इसमें डस्ट बहुत जमा हो जाती है। जब भी आपको इसको सफाई करना हो तो जिस तरह से मैंने खोला है उस तरह से आप खोल लीजिएगा। मैंने मशीन से खोला है, मशीन का यूज़ ना करके आप स्क्रू ड्राइवर से भी खोल सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब बात करते हैं इसको कैसे निकालें। तो इसको निकालने के लिए ये जो आप ब्लोवर देख रहे हैं, ब्लोवर के पास एक पेंच होता है, इसको आप खोल लीजिए जिस तरह से मैंने खोला है ये। इसको खोलने के बाद में जब ये खुल जाएगा तो इसको हल्का सा आप ऊपर की ओर धक्का मारेंगे तो इस तरह से ये निकल सकता है, जैसे कि मैंने निकाल लिया। अब ये इस तरह से ब्लोवर निकल चुका है। अब देखिए इसके अलावा इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो कि ठंडा करती हो, ना ही कोई केमिकल है, ना ही कोई इसमें कंप्रेसर है, ना ही वाटर टैंक है। ये सिर्फ और सिर्फ एक पंखा है, ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए इसको जो अब साफ़ करने की बारी आती है तो इसको, इसमें जो डस्ट जमी हुई है आपको दिख रही होगी इस साइड में, और आपके यहाँ पर शायद ज़्यादा हो क्योंकि बहुत टाइम से चल रहा हो आपके यहाँ पर, तो बहुत सारा कचरा जमा होता है। इसको इस तरह से निकालने के बाद में आप इसको साफ़ कर सकते हो, जैसे कि मैं करने वाला हूँ। उसके बाद में ये प्लास्टिक रह जाती है, ऊपर ये बुश दिया होता है जिसमें कि ये ब्लोवर का जो ऊपर का हिस्सा होता है ये इस बुश में जाता है ऊपर, और ये जो नीचे का हिस्सा होता है ये जाता है इसकी मोटर में। ये जो आप मोटर देख रहे हो यही मोटर इसको घुमाती है और इसके अलावा इसमें कुछ नहीं होता है। तो हम इसको साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ मैं ये किस तरह से असेंबल किया जाता है। ये साफ़ करने के बाद में इस तरह से ये इसको लगा दिया जाएगा। लगाने के बाद में इसके जिस तरह से मैंने पेंच खोले थे उस तरह से पेंच खुल जाएंगे। तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि ये किस तरह से साफ़ किया जाता है। और इसके अंदर सबसे मेन जो वीडियो बनाने का आ, कारण था वो ये था कि मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि इसमें क्या-क्या होता है, जिससे कि आपको कोई बेवकूफ़ ना बना पाए किसी भी मार्केट में। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक एंड शेयर करिएगा, जिससे कि सभी लोगों को ये जानकारी मिल सके कि ये tower fan है, ना कि ये टावर एसी, ना ही टावर कूलर, ये ओनली tower fan है। तो thank you so much video देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you. बंद कर दो।